प्रेंस तिस इस आरध्य प्याली और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप कैसे ब्लेंदर और इंस्केप को लिंक अप कर सकते हो विद ओपिन शॉट तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो आप ओपिन शॉट को डाउनलोड कर लीजिए फिर आप डाउनलोड करिए ब्लेंदर को और आप डाउनलोड करिए इंस्केप को एक बार ये तीनों डाउनलोड हो जाए फिर आप इंस्टॉल कर लीजिए ब्लेंदर और इंस्केप को इन विंडोज ये देखिए, मैंने OpenShot खोल दिया है अब जब हमारा Blender और Inkscape डाउनलोड हो गया है तो अब हम इन्हे OpenShot के साथ लिंक कर सकते हैं तो शुरू करते हैं हमी जाना होगा Editor में, उसके बाद Preferences ये देखिए Friends, Blender Path की जगा पे हमें Blender लिखा हुआ आ रहा है और Advanced Title Editor, Inkscape की जगह पे, हमें सिर्फ Inkscape लिखा हुआ रहा है मैं Title पे जा रही हूँ, Title मैंने क्लिक किया मैं Advanced में जा रही हूँ, Use Advanced Editor, ये देखिए Please Install Inkscape to Use This Function वैसे ही अगर मैं Title में, Animated Title में जाती हूँ मान लीजिए मैं पहले बाला ये यूज़ कर रही हूँ तो यहाँ पे लिख्के आ रहा है कि Blender 3D content creation is required for this action तो Friends, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे आप Blender और Inkscape को link कर सकते हैं with OpenShot हम जाएंगे PC के C Drive में, Program Files, ये देखिए Blender Foundation, Blender और ये रहा मेरा Blender का EXE application मैं इसमें right-click कर रही हूँ फिर properties ये देखिए Friends, मुझे ये location का ये path जो है copy करना है और फिर OpenShot में आके एडिटर में जाके, Preferences में ये Blender जोहां लिखा है, इसके आगे जाके इसे paste करना है फिर आप एक black slash लगाईए Blender के आगे और Blender के पीछे लिखिए .exe अब हम इसे close कर रहे हैं हम जाएंगे PC के C Drive में यहाँ पर फिर program file में चलते हैं ये देखिए हमारा Inkscape और ये रहा Inkscape का application इसको राइट लिख करिए प्रॉपर्टी इसमें जाएए और ये जो location है program file का इसो copy कर दीजिए ओपिन शॉट में आईए एडिटर में प्रेफरेंसेस में और Inkscape के आगे इसे आप पेस्ट कर दीजिए फिर आप ध्यान से black slash लगाईए Inkscape के आगे और Inkscape के बाद लिखिए .exe अब close कर दीजिए एक बर हम edit को खोल के देख लेते हैं कि हमारा path save हो गया है edit के बाद preferences यह देखिए यह देखिए ठीक है path हमारा save हो गया है मैं close कर रही हूँ अब हम फिर से title पे चलते हैं यूज अद्वांस एडिटर यह देखिए friends हमारा Inkscape ओपन हो गया है हम एक बर blender को भी चेक कर लेते हैं टाइटिल में जाके animated title टाइटिल वन यह देखिए friends यह blender शुरू हो गया है अब हम blender में काम करना शुरू कर सकते हैं फ्रेंड मैं आशा करती हूँ आपको मेरा यह video अच्छा लगा होगा अगर आपका कोई question हो तो मुझे comment लिख कर बताए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करे और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करे बेल आइकन को प्रेस करे ताकि आपको मेरा वीडियो सबसे पहले मिले फ्रेंड आज इतना ही फिर मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक स्थे हल्दी और से फ्टंक य।